मित्रों जय माता दी। मित्रों संतान की मंगल कामना और सुखी जीवन के लिए महिलाएं आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि से नवमी तिथि तक जितिया व्रत रखती हैं। जितिया व्रत को Jivitputrika या जीमूत वाहन व्रत के नाम से भी जाना जाता है। इस बार 25 सितंबर दिन बुधवार को Jivitputrika यानी jitiya का व्रत रहेगा। नहाए खाए 24 सितंबर मंगलवार को रहेगा। निर्जला व्रत 25 सितंबर बुधवार के दिन सुबह से लेकर अगले दिन तक रहेगा, यानी कि व्रत का पारणा किया जाएगा तीसरे दिन 26 सितंबर गुरुवार को सुबह सूर्योदय के बाद। सप्तमी तिथि प्रारंभ होगी 23 सितंबर सोमवार की दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट से और 24 सितंबर मंगलवार की दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट पर सप्तमी तिथि समाप्त होगी। इस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर बीस मिनट पर होगा, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर सत्रह मिनट पर। अष्टमी तिथि 24 सितंबर मंगलवार को दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से शुरू होकर 25 सितंबर बुधवार दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट पर समाप्त होगी। नवमी तिथि प्रारंभ होगी 25 सितंबर बुधवार दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से और समाप्त होगी 26 सितंबर गुरुवार की दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट पर। इस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर बीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर पंद्रह मिनट पर। jitiya व्रत की पूजा का सुबह का शुभ मुहूर्त रहेगा। 25 सितंबर बुधवार को सुबह छह बजकर दस मिनट से नौ बजकर बारह मिनट तक और शाम की पूजा शाम छह बजकर चौदह मिनट से सात बजकर छब्बीस मिनट के बीच में की जाएगी। व्रत का पारणा किया जाएगा 26 सितंबर गुरुवार को सुबह छह बजकर इक्कीस मिनट से आठ बजकर तेईस मिनट के बीच में। अब जानते हैं कि इस व्रत को रखा कैसे जाता है। तो पहले दिन नहाए खाए वाले दिन jitiya व्रत रखने वाली महिलाएं पहले नहाई खाई करती हैं, यानी महिलाएं इस दिन नहाने के बाद सिर्फ एक बार शुद्ध कच्ची मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ भोजन करती हैं और उसके बाद पूरे दिन कुछ भी नहीं खाती। इस व्रत में नहाई खाई वाले दिन आप पानी ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन जिस दिन निर्जला व्रत रखा जाता है यानी खुर jitiya होता है, उस दिन आपको पानी की एक बूंद भी नहीं पीनी होती है। खुर jitiya के दिन विधि विधान से आपको जीमूत वाहन भगवान की और चीलों और सियारिन की पूजा करनी होती है। jitiya व्रत के तीसरे दिन शुभ मुहूर्त में व्रत का पारणा किया जाता है और इस व्रत का पारण करने के बाद माताओं को सबसे पहले जल ग्रहण कराया जाता है। उसके बाद वह अपने अपने घर की अपने अपने क्षेत्र की परंपराओं के अनुसार बने हुए पकवान ग्रहण करती हैं। यह थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अच्छा।
अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। निर्जला व्रत को पूर्वी उत्तर भारत में बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। व्रत के एक दिन पहले नहाए खाए, दूसरा दिन व्रत का यानी निर्जला उपवास का और उसके अगले दिन व्रत का पारण किया जाता है। नहाए खाए के साथ ही व्रत की शुरुआत एक दिन पहले ही हो जाती है। बिहार और पूर्वोत्तर प्रदेश में जो महिलाएं होती हैं, वह नहाए खाए के दिन शाम को पकवान बनाती हैं। फिर रात होने पर सतपति या झिनी नाम की सब्जी खाई जाती है। जितिया व्रत में इस भोजन को करना बहुत ही शुभ माना जाता है। व्रत के एक दिन पहले ही छत या खुली जगह पर कुछ खाना रख दिया जाता है। ऐसी मान्यता है कि यह खाना चील और सियारिन के लिए रखा जाता है। जितिया व्रत छठ पर्व की तरह बहुत कठिन होता है। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत के पुण्य प्रताप से संतान पर कभी संकट नहीं आता। Jivitputrika vrat अपने नाम के अनुरूप ही फल देने वाला होता है। बिहार में एक कहावत प्रचलित है कि यह व्रत स्वर्ग सिद्धार्थ चुकी सास को वैकुंठ प्राप्त करवाने के लिए भी किया जाता है और इस व्रत को करने से पुत्र शोक नहीं होता, ऐसा माना जाता है कि महाभारत काल में अश्वत्थामा ने अपने अपमान का बदला लेने के लिए ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करके उत्तरा के गर्भ में पल रहे अजन्म शिशु को मार डाला था। तब भगवान श्री कृष्ण ने सूक्ष्म रूप से उत्तरा के गर्भ में प्रवेश करके उस अजन्म बालक की रक्षा की थी। उत्तरा ने फिर एक पुत्र को जन्म दिया था। वही पुत्र पांडव वंश का भावी कर्णधार राजा परीक्षित हुआ। राजा परीक्षित को इस प्रकार जीवनदान मिलने के कारण इस व्रत का नाम Jivitputrika पड़ा।